आपको असे लुट अप्ड़ाम अलेकुम दोस्तों उमीद ने आप ठीक ठाक होंगे खैर खैरियत से होंगे और आप ने हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब किया होगा अगर सब्सक्राइब करना मत पूलेगा और बैल आइकन पर लाजबी क्लिक कर लेगा ताकि हर आन है हाजी अलादितो साब के पास और इनका पर्टेरी का टू टॉप क्लास का शौक है यह आज आपको दिखाएंगे इंशालला और माशाला से इनके बास जो ब्रीड है वह बहुत ही प्योरिस हालत में हैं और अपने पॉइंट में हैं तो आज अलादितो से भी बात करेंगे औ आपको मैं थोड़ सा इनकी बक्रियों का दिखा दूँ फिर इंशालला हम इसे कुछ सवाल जवाब भी करते हैं इसलाम अलेकुम वालेकुम सलाम सर इस सफ आईगा थोड़ सा क्या हाल चाले है हाजी ताब आपके आपके महरवाणी है कि आपने अपना कीम्ति टाइम दिया और हमारे दोस्तों तक पहुंचा है इस वीडियो की तरी काफी लोग जो है आपका शौक देखेंगे और आपकी जो एक्सपर्टीज है आपकी जो नौलिज है उससे फाइदा उठा सकेंगे तो हैसाब माशाळला ने AGAट रखी नहीं है आपने अल집, यह पे तेली बडी है पेवर काम ओरी हैं कामोरी से अलफ़ाला किराओं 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 है किराओं किया हुए है यह मेरे खोct Ilma बूद टेम हुआ हैं नहीं नहीं, कितने साल था शौक करते विया रहे हैं हैं अलफ़ाला मेरे को इसमें 32 साल हुगğl वया है आचा 32 साल हो गया माश्याला से चोटा था तर तभी से ये शौग कर रहा हूँ अच्छा तो यह इसी ब्रीट पे काम करें या इस से पहले को यौनस लिखिते हैं पहले से इस पहले से इसी चुरुसे रखें हैं है तो अभी कितनी पंड पास हैं तुछनसी पहत्रो पैश्चि लगी नसल रखने की खास वजा क्या थी कि पर्तेरी बकरी आपने रखी था कोई और बकरी कामोरी गुलाबी या टेरी टाफ्र पर हर किसे का चूक इंय में है आपको आपके दिल को यह लगर है для लगी है तिय लाग है तो नहीं मिलती है तो अच्छा इस नेसल को माशाला से पॉइंट क्या होते हैं इस बारे में बताएगा फिर हमारी आपकी जो बक्रियां इनको एक-एक करके भी देखते हैं कोई एक बक्री मंगवाए जो पॉइंट में फिर हमारे जो वियोर से उनको पता चले कि अच्छा नहीं है जो इसकी पेड़ तुमको बताओं बताता हूँ तो इस मेरे सारे दाने चुने हुएं माशालाओ वो दिखाऊं बक्री जो अच्छी हो तुमको तुमको अक इक्र दिखाऊंगा माशाला नशालह जो भी खबती आएगा उसको पता नहीं पड़एगा तो कौन सी भखरी अची है इसमें बिल्कुल बिल्कुल पर आगे थोड़ सा अगी आए थोड़ सा इस तरफ बोलोगा सहरू में यह इदर रखी गया ताके आपर अच्छ सबको प्राइब दिखते हैं कि यहां रखिएगा थोड़ सामें भी इसको दिखाएं अच्छा इस तब करीगा थोड़ सा इनकी जो है एक सी भड़कर एक है और पटेरी की और यहां से देखें दूस्तों यह कूंझ बटियार है और माशाला भने के सब्सक्राइब करें अच्छा माशाला से ने चार पच्छा पच्छा पेर तेरी वी चार-चार बच्छे देती है कर दिए जो मेरे पास घड़ा यह चार में साथ है अभी तुमको दिखाता हूं अच्छा अच्छा इसके सोड़े हमारी पटेरी बक्रियों की बारे में जो पॉइंट्स हैं के हमारे दोस्त जो वीडियो देख रहे हैं उनको पदा चले कि पॉइंट्स क्या होते हैं अभी कान इसका कलर साही इसे सारी वैटे इसे लाल कलर आगे साही अच्छा सिंग मुड़े में होने चाहिए और उपर किताब होने चाहिए अच्छा तो दोस्तों यह पॉइंट्स आपको पटेरी के थोड़े से बताते हैं कि एक तो भेल के लंबी होती है गर्दन की कितना गर्दन की होना चाहिए गर्दन वाली पक्री हम नहीं अच्छी बोलते हैं बिल्कुल यह देखें आप अकर यहां से वीडियो से देख रहा हो कि यह कैसी लंबाई जा रही है यह पॉइंट्स में आती है इनके जो लंबाई कानों की और जो कॉलेटी है और टूशी पेपर की तरह होनी चाहिए उबाई बोलते हैं बिल्कुल ऐसे गया है यह देखें जो कर वा रहा है यह चीज होनी चाहिए सिंग की पोजिशन उपर होनी चाहिए उसने बोला है तो बक्री ऐसी खड़ती है जैसा नवाब हो है माशाला से अच्छे और दिखाएगा अपनी बक्रि क्योंको अभी दिदार करेंगे माशाला से दिल खुश हो गया यहां के इनका माल देखके और जो इन्होंने समाल के रखी हुए जो इनकी डाइट मिंदेन की में माशाला से हेल्थ भी इनकी सबकी अच्छी है अब एक और बक्री आई है अभी उबाई देखोन इसकी भी जी माशाला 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 यह दिखें एक और बक्रियों से अच्छा बनाया है अपनी अपनी वक्रियों से बनी है अधर उदर लाके नहीं आया हूँ सही यह देखें माशाला यह इनकी होम ब्रीडे जो इन्होंने तयार की है माशाला से 35 सालों से शौक करते आ रहें और मजीद अपनी ब्रीड के निखार पैदा करते आ रहें इसके लाब क्यों और दिखाएगा यह बहुत अच्छी है करोड़ देने को तयार है मेरे मतलब की चीज मिलेगी तो मैं इसके पैसे फुल भढ़ने को तयार है जो मूँ मांगेंगे माशाला यह कौन सी बक्री है कौन सी सदा बाहर है माशाला हरते में एक जैसी होती है सही जैने से भी खुबसूरती है अच्छा इस देखें सारी जो बक्रियां तक्रीवन एक ही साइज की एक कलर की एक ही स्टाइल में माशाला जबर दस्ट और दिखाएगा अपरी बक्रियां इसका मिठ्डी नाम है बिठ्डी मिठ्डी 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 यह क्या है धरार से प्यार ज्यादा करती है जिदर बेड़ते हूं उदर आ जाती है रुप जाती है बस मूरा के बेड़ जाती है माशाला से यह इनकी बड़ी लाडली बग्री है जो जहा वीडियो आप कंप्रीट देखेगा माशाला बहुत जी फाइदेमंद वीडियो है पटेरी के साथ जो शौक करना चाहते हैं वह इनको लाजबी देखें ताकि आपको सीखने को मिले अच्छा और इसकी उमर कितनी है इसकी उमर कितनी है अभी है मेरे ख्याल में साथ महिने की अच्छा देखें साथ महीने की एक इस इंचकान है और चेहरा मैं आपको दिखाऊ हूं अगर इसका नाक भी दखो माशाला फुल तोता नाक है यह देखें आपको यहां से क्लियर देखेगा और यह साथ कौन सी है यह यह दखो है अलहम्दोलिला है यह यह डेल है देल माश है तो फिर दी पहले में दिखाया घृता है जब को आपको मैंने दिखाया ती उसी उसी का इये बच्चा है माशाला से अभी इसकी उमर कितनी खीरा है कि इसको साल जो अचा साल का बच्चा यह बच्चा है इंका फ्यूचर विडर रहे दूसा विडर इनके वाइड़ दो जूला इसका खिखा है यह हाजी साब के जो बृड़ीर को इसका राम थोलते माशा एला यह अभी कितने दांतों में पूरा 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 अच्छे जो बिद्ध आपने दिखाई थी पठेंगें इसी कीरे इसी नसल में से इसी की हैं अच्छा नहीं अभी जुप के बच्छी के तीके याएब शोटे भिū आपको बीडिखा पहले के बड़ी बड़ी एंड भुट कि अब को जो होटी बड़ी जो दिख्वाइब कि माशाअला जेकर होने का स्टायल ने कि आप लाइल चर्खी रखी आच्शा इसका नामे मेन कि अच्छा कूझ की माई है यह अच्छा यह koonज झाघिया तो हमने देख ली यह कुझ की माई और कुझ की बीटी भी आपको मैंने दिखाई थी अच्छा इसके सिंग थोड़े डिफेंट है यह थोड़े से यूनिक चीज आई इसमें इसमें सपोर्ट किया है गुड यह बहुत डिफेंट उसमें बिलकुर स्कुरू की तरह आए हैं और माश्याला से तीन ज पुराना चलता वारा है और नसल दर नसल इन्होंने समाल के रखावा है तो 32 साल हो गए तो फिर है तो अच्छा मैं आपको तीन जनेशन दिखाता हूं माश्याला से अच्छा इसकी मां ये हैं अच्छा देखें ये मां है ये इसकी बेटी है कुझ और ये इसका जो इसके नाम दिलबर है माशाला से यह जो है तीन-तीन इनके पास ब्रीड जनरेशन चल रही है और मैंने आपको दिखाया इसकी माँ भी माजूद है हमारे पास यह नहीं है अच्छा अच्छा दोस्तों यह देखें यह कॉलिटी होती है और सब्सक्राइब अच्छा नबन से ल कि अवह नसल इन्होंने मिंटेन की हुए समाल के रखी हुए माँ आपको दिखाई मैंने उसकी बेटी है उसका बेटा यहां पे तीनों मौझूद है अच्छा और दिखाएगा बक्रियां अपनी अभी आपको मजीद शॉक दिखाते हैं इनका जो इनकी बक्रियां कोशिच है कि हमें सारी बक्रिया आपको दिखाएं यह जो बड़ा तुम्कों को मिल्डर दिखाया है न जिजी बेन है अच्छा ओभी बेन है माश्याला इसका गव्णर नाम है के नाम इसका गववेनर ग जान कान माशाइबा बहुत हसीन ये भी इसकी बहन था यह अच्छा माशाइबाशालो माशाइल्ला और जो बड़ा प्रीटर आपको दिखाए था भो इसी से इनों का इसी का भाई है भाई यह सूंदों का बाइए माशाइबा अच्छा हजय सब यह पताहएं थोड़ सी इनक कितने में मिल जाती है यह अनमोल है तो नहीं बिंगती अच्छा दोस्त जबी आते हैं फिर लेके जाते हैं जो देते हैं वो पांच लाग देता है दस लाग देता है चार लाग देता है मतलब ये पिस लाग दे फिर चार पांच दने आठ दने आते हैं अच्छा बेड़ जाते हैं हम नहीं उठेंगे हमारे कुछ सोंक करा हूँ सबढ़िया हम ये थोड़े समझो ज्यादा समझो ये अभी किनों नहीं पैसे कितने हैं साही है साही है कोई नहीं भी देता हूँ अच्छा सभी दोस्ता आते हारी साही है क्या बन्हें देखना इतना दिल है कि कहते है कि इसके एक तो पैसे इनमोल है जो लोग आते हैं अब मुझा ऐसे हो मुझे मांगे यह पैसे देने को त्यारे और हईजी साब कभी कबार कहते हैं को फिर्श तोर फिर्श भी दे देता है मारे मेरे को फिर्श कुंप प्र स्काइब डिखाया यहाइज लेकर आपको गियुक्त में यह देए को यह अफ़् उसने प्रति आ किमत मेरे से नहीं बरनी है बागे कुछ देंगा उसने बोला नहीं एक जा किमत हो जित्रा इसका हक बनता है साहिए माश्याला यह सिंध मलूक है माश्याला से और यह आपको किस ने गिफ्ट दिकी थी वड़रो गुलाममत डायरी साहब ने जो मोरो वाले हैं उन्होंने इनको इनको गिफ्ट दीती बड़ा शोकी नहीं बिल्कुल साथावी सलाग में में उसने बख्री लिए माश्याला तो यह है माश्याला से इनका शौक और जाहिए सी बात है जो चीज आप बंटोंगे वह बंटेगी जैसे इनको गिफ्ट मिला तो यह भी आगे जो शौकी नहीं करते हैं जिन्हें पते हैं कि इसे नसल बनाएगा अगयी है इसी देशाओ भरता है इसे चाल बड़ता है जो इसको अची तरह पाले पाले पार मुलक वालों को भी नहीं देते हैं इदर मुलक पाकिस्तान का नाम रोशन हो जाए बिलकुल अलहम्दोलिला उसी वह वज़व स्थे पाला अच्छा है इनको खुराक यहाले से थोड़ सा बता है खुराक में आप क्या देते एंको दो क्लोड के लिए तीन कलो चार किलो थोड़ा थोड़ा इनों को भी खिलाते हूं साहि है आपके कर बारह मेने खाती है अच्छा सूका दाना ने देते हैं जैसे घन्दों चिलका चौकर यह गन्दों देते हूं बूसी भी ज़्यादा निदेते हूं कि आपकरी को ऐसे मोटा ऑगी हमारे बेचेने तो हरूपर बोटा हो जाए हम बॉत कर जान ये भी सबने देते हूं माशाला अच्छा ये इनके खुराके ये जो सीजन की घास होती है बर्सीन जंतर ये देते हैं साथ में पलड़ा देते हैं और चने वगएरा और कहने फ्रूट्स वगएरा भी देते हैं जब बचे अपने घर के लिए लिकराती हैं वो फिर इनको भी दे देते हैं हाई साथ बहुत अच्छा लगा आपका शौक देखें और माशाला ये जो अपने नसल बरक्रार रखी है और प्यूरस हालत में आपके पास है तब्याइद खुश हो गए माशाला से क्या कहना चाहेंगे जो शौक में आना चाहते हैं और जो शौक कर रहे हैं उस हवाले से क्य कहना चाहिए आपको पहले तो सलाम पेश करता हूँ जो मेरे बाई मेरे वेड़ों देख रहे हैं शुक्किन भाई दो सारे उन्हों को सलाम पेश करता हूँ दौा करता हूँ अला सब को खुश करे वालेकम सलाम आपकरे आए ये हजूरी माले नभी पाक सलाओ अले अले वेजール हुश आपने हाथ घुमाएं ये बरकत ओला माले विलकुल पयालना चाहिए इसमें जितनी कुझा है इसे एक दाने की दो दाने की चार दाने की आर दाने की सहे बरकरी रिकने Mark काम करें जो करन्य और शाद है इन्षाला आपकिकाम जो करना चाहिए मैं पेगाम सारों को यही दे रहा हूँ हारी साथ का पेगाम यही कि बक्रियां पालें एक तो सुन्नत वाला काम है और माशाला से इनके पास जब आप बैठते हो आपका शौक हो तो आपकी सारी टेंशन दूर हो जाती है और वैसे भी इस पे हदीस है कि अगर हम इसको इससे प्यार करेंगे वैसे ही इस प्यार करने पे आपको सवाब मिलता है बक्रियों से इनकी जो मिट्टी जाणने पे भी इस पे भी सवाब मिलता है पूरी हो जाएगी आ इन्शाल्ला बरकत हो जाएंगी जरूर पालना चाहिए बहुत बहुत शुक्रिया आप आप आपने अपने अकीमती वक दिया और हमें ये शौक दिखाया और हमारी वियूर्स को शूक मेरत शुक्रिया शुक्रिया अबाने के शुक्रिया आपको कुष करें बच्चों में मेरबानी सरू कि देखिए इनका माल था जो मैंने आपको दिखाया उमीद है आपको पसंद आई होगी वीडियो आप लोग की सपोर्ट के थुरू हमें यह मोटिवेशन मिलती है तो हम वीडियो को आगे कंटिनु करते हैं और मुक्तलिफ इलाकों में जाके आपको शौक दिखाते हैं ताकि आ आप जादा स्यादा सीख सके हैं बहुत शुक्रिया अपना क्या लगएगा अल्ला हाफिस